हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान के उन महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पिछले साल के पेपर में कई बार रिपीट हो चुके हैं और 2024 के पेपर में 100% आपको गारंटी देते हैं कि यही प्रश्न आने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने ये पहले नंबर का सवाल है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है। फ्रेंड्स देखिए, आपका प्रश्न है कि नेपोलियन की पराजय कब हुई थी। फ्रेंड्स, प्रत्येक प्रश्न का आपके सामने चार ऑप्शन है। फ्रेंड्स, आपको जिस प्रश्न का आंसर पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका ऑप्शन है कि 1814 ईस्वी, 1815 ईस्वी, 1816 ईस्वी, 1817 ईस्वी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका नेपोलियन की पराजय कब हुई थी, इस प्रश्न का सही जवाब होगा 1815 ईस्वी। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि नेपोलियन की पराजय कब हुई थी, तो 1815 ईस्वी में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस वीडियो में इम्पोर्टेंट 20 महत्वपूर्ण प्रश्न आपको करवाने वाले हैं। ठीक है, देखिए आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि जर्मन संस्कृति में वोक्सजिस्ट का आशय था। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि जो जर्मन संस्कृति थी उसमें वोक्सजिस्ट शब्द का प्रयोग होता था, उसका आशय क्या था वोक्सजिस्ट का। ऑप्शन है कि राष्ट्र, दूसरा है संविधान, आम जनता या संसद। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका सही जवाब होगा ए वाला ऑप्शन कि जर्मन संस्कृति में जो वोक्सजिस्ट था उसका आशय राष्ट्र से था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब फ्रेंड्स चलिए देखिए तीसरे नंबर के सवाल को देखते हैं कि ऑटो वान बिस्मार्क जो थे, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए 100% बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, देखिए क्या है कि ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था। ऑप्शन है वो इटली के थे या जर्मनी से या फ्रांस से या ब्रिटेन से। तो फ्रेंड्स देखिए, जो ऑटो वान बिस्मार्क थे उनका जो संबंध था जर्मनी से था, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये भी प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। यूरोप में किस दशक में बड़ी आर्थिक मंदी आई? देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ऑप्शन है कि 1820 में आई थी, 1830 में या 1840 या 1850। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का जो आपका सही जवाब होगा 1830। यूरोप में फ्रेंड्स 1830 दशक में सबसे बड़ी आर्थिक मंदी आई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ सर्वप्रथम किस देश में हुआ था? फ्रेंड्स ये भी आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ सर्वप्रथम किस देश में हुआ? ऑप्शन है इंग्लैंड में, दूसरा है अमेरिका, तीसरा फ्रांस, चौथा है रूस। तो फ्रेंड्स देखिए जो राष्ट्रवाद का जो प्रारंभ हुआ था सर्वप्रथम आपका फ्रांस देश में हुआ था, तो इसका सही जवाब क्या होगा? आपका सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि राष्ट्रवाद का प्रारंभ आपका फ्रांस देश में हुआ था। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स छठवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, देखिए कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था? यह भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं फ्रेंड्स, इसलिए इस प्रश्न को भी आप याद रखिएगा कि नेपोलियन का संबंध किस देश से था। ऑप्शन है जर्मनी से, इटली से, फ्रांस से या इंग्लैंड से। तो फ्रेंड्स देखिए जो नेपोलियन का संबंध था वो फ्रांस देश से था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सातवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस किस प्रकार का राज्य था? किस प्रकार का राज्य था? वहाँ पे असीमित राजतंत्र था या सीमित राजतंत्र या प्रजातंत्र या गणतंत्र था? ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब होगा कि असीमित राजतंत्र था। तो यहाँ पे क्या था आपका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स वहाँ पे सत्रह सौ नवासी ईस्वी के दशक में फ्रांस में असीमित राजतंत्र था। ठीक है, राजा का वहाँ पे असीमित था। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भारत जो है वहाँ पे गणतंत्र मनाया जाता है। ठीक है, यहाँ के जो है जो कैसा है गणतंत्र है। ठीक है, <clears throat> देखिए आठवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या आपका है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, उन्नीस सौ चौदह या उन्नीस सौ उनतालीस। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका नौवां नंबर का सवाल है कि जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? ऑप्शन है जूसेपे गैरिबाल्डी का था, ऑटोवान बिस्मार्क, नेपोलियन या विलियम प्रथम। तो फ्रेंड देखिए नौवां का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि जर्मनी के एकीकरण में जो मुख्य भूमिका निभाए थे ऑटोवान बिस्मार्क ने निभाए थे। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दसवां नंबर है कि प्रशा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट कब घोषित किया गया था? ठीक है, किया गया ऑप्शन है दिसंबर अठारह सौ सत्तर ईस्वी या जनवरी अठारह सौ सत्तर ईस्वी, जनवरी अठारह सौ इकहत्तर में या जनवरी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। देखिए ऑप्शन बहुत नज़दीक है तो इसको ध्यान से पढ़ के इसका आंसर दीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा जनवरी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। तो प्रशा के राजा विलियम प्रथम को जर्मनी का सम्राट जनवरी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में घोषित किया गया था। ठीक है, चलिए ग्यारहवें नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए क्या है कि किस युद्ध में जर्मनी के एकीकरण का स्वप्न पूर्ण हो गया, यानी कौन सा ऐसा युद्ध हुआ जिसमें जर्मनी का एकीकरण का स्वप्न था वो पूरा हो गया। ऑप्शन है फ्रांस प्रशा युद्ध हुआ था, या फ्रांस इटली युद्ध हुआ था, या ऑस्टरलिट्ज का युद्ध हुआ था, या ज़ोलवेराइन का युद्ध हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब आपका होगा फ्रांस प्रशा का युद्ध हुआ था। ठीक है, इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला हो जाएगा। फ्रेंड्स सभी प्रश्नों को आप ध्यान से देखिएगा, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, देखिए बारह नंबर का है, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन सा था। ठीक है, ऑप्शन है इंग्लैंड, रूस, ऑस्ट्रिया या प्रसा। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब होगा कि इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध जो था वो ऑस्ट्रिया था। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट है कि इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध जो था ऑस्ट्रिया था। ठीक है, ऑस्ट्रिया एक देश है फ्रेंड्स। ठीक है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स तेरहवां नंबर का आपका सवाल है, फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा घोषणा कब हुई? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स आपका कि फ्रांस में गणतंत्र की घोषणा कब हुई। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब आपका होगा ए वाला 1815 ईस्वी में। तो फ्रांस में जो गणतंत्र की घोषणा हुई थी 1815 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, आपका फ्रेंड्स चौदह नंबर का सवाल है कि मध्य वर्ग के उदय का कारण क्या था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन है औद्योगिकरण था, मानवीकरण था, तकनीकी था या वैश्वीकरण था। यह भी आपके बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है फ्रेंड्स, आप पेपर मिला सकते हैं, देख सकते हैं कि मध्य वर्ग के उदय का कारण क्या था। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है औद्योगिकरण। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, औद्योगिकरण। फ्रेंड्स इसके बाद आपके सामने अगला नंबर का सवाल है पंद्रहवां नंबर का कि किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया। सबसे इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आए फ्रेंड्स सभी बता रहे हैं, इन प्रश्नों का आप जरूर याद करके बोर्ड के एग्जाम जाइएगा देना। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स जब इस प्रश्न का देखेंगे आप तो ऑप्शन है विक्टर इमैनुअल द्वितीय थे, जूसेप मेत्सिनी थे, काउंट काबूर थे या जूसेप गैरिबाल्डी थे। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब आपका होगा बी वाला ऑप्शन जूसेपे मेत्सिनी। तो देखिए फ्रेंड्स दोनों ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा, यहाँ मेत्सिनी लिखा है या गैरिबाल्डी लिखा है। ठीक है, तो जूसेपी कौन से मेत्सिनी थे, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि यंग इटली बनाया था, किसने बनाया था, जूसेपे मेत्सिनी ने बनाया था। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। सोलह नंबर का सवाल है आपके सामने कि वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की। ऑप्शन है मेटरनिख ने किया था या बिस्मार्क या चार्ल्स दशम या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब जो है मेटरनिख ने किया था, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपके सामने सत्रह नंबर का सवाल है कि नेपोलियन ने नागरिक संहिता को कब लागू किया था। यह भी आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। ठीक है, ध्यान दीजिएगा कि नेपोलियन ने नागरिक संहिता को कब लागू किया गया था।
ऑप्शन है 1804 ईस्वी में या 1815 ईस्वी में या अठारह सौ उनतीस ईस्वी या अठारह सौ इकतालीस ईस्वी। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब जो है आपका 1804 ईस्वी। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि नेपोलियन ने जो नागरिक संहिता लागू किया था तो 1804 ईस्वी में लागू किया था। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है अट्ठारहवां नंबर का। फ्रेंड्स देखिए क्या है कि जूसेफी मेत्सिनी का संबंध था। देखिए अभी फ्रेंड्स आपको पता है जूसेफी मेत्सिनी, तो यंग इटली का जो निर्माण किया था फ्रेंड्स किसने किया था? जूसेफी मेत्सिनी ने किया था। अभी आपको बताएं, इसको याद भी रखिएगा, आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका ऑप्शन है इंग्लैंड इटली के एकीकरण से, जर्मनी के एकीकरण से, इंग्लैंड के राष्ट्रवाद से या फ्रांस के राष्ट्रवाद से। तो फ्रेंड्स देखिए आपको बताया है, अभी प्रश्न करवाए थे कि जूसेफी जो मेत्सिनी थे यंग इटली का निर्माण कराया था, तो इसका सही जवाब होगा इटली, यानी इटली के एकीकरण के संबंध में कौन है? तो जूसेफी मेत्सिनी है। ठीक है, अब चलिए फ्रेंड्स 19 नंबर का सवाल देखते हैं। आपके सामने 19 नंबर का सवाल है, यूरोप में प्रथम विद्रोह कब हुआ था? ये भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको भी आप ध्यान दीजिएगा कि यूरोप में प्रथम विद्रोह कब हुआ। तो ऑप्शन है मई 1830 या जुलाई 1830 या मई अठारह सौ उनतालीस या जुलाई अठारह सौ उनतीस ईस्वी। तो फ्रेंड देखिए इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला होगा कि यूरोप में जब प्रथम विद्रोह हुआ था जुलाई 1830 ईस्वी में हुआ था। ठीक है, तो इसको आप महीने के साथ याद रखिएगा, इसलिए कि दोनों का देखेंगे 1830 1830 दोनों का है, बस महीने में अंतर है, तो ये जुलाई 1830 वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने अगला नंबर बीसवां नंबर का सवाल है कि 1830 ईस्वी की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ था। देखिए ये सभी जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आपको कराए हैं फ्रेंड्स, आप इसको जरूर पढ़ के जाइएगा। क्या है कि 1830 ईस्वी की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार का शासन स्थापित हुआ? ऑप्शन है संघीय शासन व्यवस्था, संवैधानिक राजतंत्र या निरंकुश राजतंत्र या गणराज्य। तो देखिए फ्रेंड्स 1830 ईस्वी की जब क्रांति हुई उसके बाद फ्रांस में आपका संवैधानिक राजतंत्र जो हुआ स्थापित हुआ है ना, तो संवैधानिक राजतंत्र के शासन व्यवस्था स्थापित हो गया। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामाजिक विज्ञान के 20 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको कराए हैं। आप इन प्रश्नों को एक दो बार पढ़ के ज़रूर बोर्ड के एग्जाम जाइएगा देने, इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं। फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।